गुड मॉनिंग बच्चो आज मैं आपको क्लास 7 विश्यगडिक अध्याय 12 प्रश्णावली 12.2 इसका पार्ट है आपका तू वन मैंने आपको 12.1 आपको पिछली वीडियो में भेजा था देखिए कोशन नमबर वन समान पदों को सहुजित करके सरल कीजिए अब जो चीन लिखे में उसी चीन के हिसाब साब आपको जोड़ना घटाना है लेकिन पद समान होने चाहिए तब ही आप प्लस माइनस करेंगे तो उत्तर वन तो इसका पहला है 21B माइनस 32 प्लस 7B माइनस 20B अब इसको जो समान है उसको हमें एक साथ रिख लेंगे ठीक है 21B प्लस 7B माइनस 20B माइनस 32 तो इसको जब सलूशन करेंगे 21B प्लस 7B प्लस 7B इसको घटाएंगे तो 28 में से 20 के 8 तो 8B माइनस 32 तो इस तरह से यह आपको सलूशन करना है पर समान होने की है ठीक है ऐसे आप इसका सैकिन वाला करके देख लीजिए एक बार सैकिन वाला भी पता देता हूँ सैकिन वाले में माइनस Z स्कॉयर प्लस 13 Z स्कॉयर माइनस 5 Z प्लस 7 Z स्कॉयर त्री इसके बाग माइनस 5 15 Z तो हम जो एक से वाले एक से कर लेंगे तो प्लस 7 Z की 3 प्लस 13 Z स्कॉयर माइनस Z स्कॉयर माइनस 5 Z प्लस स्वरी माइनस 15 Z अब यह 5 Z और 15 Z ठीक है अब जो एक साथ वाले आप Z की 3 कहीं नहीं है तो यह तो हम ऐसे लिखेंगे 7 Z की 3 अब 13 में से एक माइनस करेंगे तो 12 प्लस 12 Z स्कॉयर 5 और 5 माइनस 20 Z ठीक है इस तरह से हम करेंगे तो कोश्चन नमबर 1 इस तरह से होगा आप कोश्चन नमबर 2 देखिए इसी तरीके से आपको यह कोश्चन करने है ठीक है इसी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगी पस आपको ध्यान से करना है आंसर 2 इसमें भी आपको जोड़ना है उसमें तो आपको जो चिन दिये तो वो करने है अब इसमें है पोश्चन नमबर 2 का 1 पार्ट त्री एम एन माइनस पांच एम एन आठ एम एन और माइनस चार एम एन ठीक है तो हम एक साथ लिख लेते हैं टी एम एन प्लस माइनस पांच एम एन प्लस आठ एम एन प्लस माइनस पोर एम एन ठीक है इस तरह सकर हम करते हैं तो 3 एम एन प्लस माइनस माइनस पांच एम एन प्लस आठ एम एन माइनस चार एम एन तो अगर हम करते हैं 3 प्लस आठ माइनस पांच माइनस चार एम एन ठीक है इस तरीके सकर हम करते हैं क्या कि औो इस तरह से आपको स्टेश्ट करने हैं अब अब उत्तर ट्री इसी तरीक्येसे आपको करने हैं आंस्वाग्ति में आपको कर आघार हूं बागी सारे कोश्टिन आप अपने हैं आप करेंगे अब इस में से आपको घटाना है y की 2 में से माइनस 5y की 2 अब y में से घटाना य में से माइनस 5 की 2 घटाना है तो y माइनस पाँच y की 2 y की 2 माइनस माइनस प्लस 5y की 2 ठीक है अगर इसको हम करते है तो 5 और 1 6 तो 6y की 2 ठीक है तो कि 2 नों बराबर है तो 5y की 2 और 1y की 2 तो कितना हो गया 6y की 2 तो इस तरह से आपको ये question की solution करना है ठीक है इसका एक question में आप और करा देता हूँ ये आपको 1 कराया exercise 12.2 का question number 3 अब इसका second order करा देता हूँ बाकि फिर आप अपने आप करेंगे second part minus 12xy में से आपको गटाना है 6xy ठीक है तो minus 12xy minus तो गटाना है तो इसलिए minus का sign हो जाएगा 6y तो minus 12xy minus 6xy तो अब ये भी minus है और ये भी minus है तो minus minus plus तो देएगा minus में भी 18xy तो इस तरह से ये आपको question करने तो question 123 ये मेने आपको कराएं और इसके आगे के जो question है आपको स्वेम अपने आप करने हैं जो नहीं करा रहा जो छुड़वा रहा हूँ आपको स्वेम करने हैं और जो मैं करा रहा हूं blackboard पे आपको योप